हे दोस्तों welcome back to our YouTube channel Trading Actions. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं LT Foods लिमिटेड के स्टॉक के बारे में, जिसे दावत नाम से भी जाना जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा दिया है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अभी जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ऊपर के साइड में मैंने एक जोन मार्क किया है, इसी को हम रेजिस्टेंस जोन कहते हैं, और नीचे के साइड में मैंने एक जोन मार्क किया है, इसी को हम सपोर्ट जोन कहेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आने के बाद में स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम हमें यहाँ पे रिजेक्शन देखने को मिले हैं। जैसे कि फर्स्ट टाइम हमें यहाँ पे देखने को मिला, अगेन यहाँ पे देखने को मिला, तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा है फिर आगे चल के यहाँ से ही हमें इसमें रिजेक्शन देखने को मिल सकते हैं। तो इसी को कहते हैं रेजिस्टेंस जोन। अभी यहाँ पे देखिए, नीचे के साइड में हमने जो जोन मार्क किया है इसको सपोर्ट जोन कहेंगे, क्योंकि यहाँ से गिरावट होने के बाद में यहाँ पे आने के बाद हमें यहाँ से इसमें बाइंग साइड मूवमेंट देखने को मिली है। जैसे कि आप यहाँ पे भी देख सकते हो, यहाँ से भी हमें इसमें बाइंग साइड मूवमेंट देखने को मिल चुकी है। टू वीक्स पहले मैंने अपने चैनल पर वीडियो अपलोड किया था, यहाँ पे मैंने बताया था इसमें हमें बाइंग साइड मूवमेंट देखने को मिल सकती है। जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, टू वीक्स पहले मतलब कि यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी को मैंने अपलोड किया था। स्टॉक जो है यहाँ पे ऑलमोस्ट सिक्सटी टू पॉइंट नाइन्टी पे चल रहा था, मैंने इसमें बाइंग साइड सलाह बताई थी। अभी आप यहाँ पे देखिए, यहाँ से जो है स्टॉक जो है ऑलमोस्ट हमारा सेवेंटी थ्री पॉइंट थर्टी पे जाके थोड़ा सा नीचे आ चुका है। अभी देखिए दोस्तों, अगर से आप नीचे के साइड में बाय करे हो, अगर से आपको बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हो रहा है तो यहाँ से आप निकल सकते हो। निकल क्यों सकते हो तो मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक का इसमें एक रेजिस्टेंस जोन है, हो सकता है पॉसिबिलिटी है निफ्टी अगर से कंटिन्यू नीचे गिरावट करता है तो यहाँ से अगेन हम इसमें सेलिंग देखने को मिल सकती है। अगर से यहाँ पे जो है इसको अगर ब्रेकआउट कर देता है, मतलब कि इस वाले जोन को ऊपर निकल जाता है 75 76 के ऊपर अगर यहाँ से निकल जाता है तो हमें अगेन जो है यहाँ पे 83 84 के लेवल्स अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि जो है इसका नेक्स्ट रेजिस्टेंस इसी लेवल पर आता है। अभी देखिए, अगर से आप यहाँ पे इस ब्रेकआउट के बाद इसमें बाय करते हो तो इसके नीचे का स्टॉप लॉस रख के आप इसमें जो है स्टॉक को होल्ड कर सकते हो। अगर से आप पहले से ही स्टॉक को होल्ड कर रहे हो तो इसके नीचे का स्टॉप लॉस रख के होल्ड करिए। ठीक है दोस्तों, कुछ इस तरह से जो है टेक्निकल एनालिसिस वर्क करता है। मैंने अपने चैनल पर और भी ऐसे बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं, अगर आप उन वीडियोस को नहीं देखे हो तो उन वीडियोस को भी ज़रूर देखें। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके टिकर टेप वेबसाइट पर, वहाँ पे वहाँ से चेक करेंगे हम इसका ओवरव्यू, फोरकास्ट और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। अब हम आ चुके हैं टिकर टेप वेबसाइट पर। सर्च बॉक्स में कंपनी का नाम सर्च करने के बाद आपको लेफ्ट साइड कंपनी का नाम शो करेगा और उसके नीचे इसी करंट प्राइस भी शो करेगी। इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करेंगे तो current price is less than the intrinsic value. इसी करंट प्राइस जो है इंट्रिंसिक वैल्यू से भी लेस है, जो कि पॉजिटिव पॉइंट है। रिटर्न वर्सेस एफडी रेट की बात करेंगे तो बैंक एफडी रेट से भी ज़्यादा हमें इसमें रिटर्न जनरेट होते हुए दिखाई देते हैं। डिविडेंड रिटर्न की बात करेंगे तो इसमें कुछ हमें डिविडेंड नहीं मिलता है। Entry point, good time to consider, stock is not in overbought zone, मतलब आप यहाँ से बाय कर सकते हो, स्टॉक में जो है एंट्री ले सकते हो। सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्ट करेंगे तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको उसमें उसमें इन्वेस्ट करना होता है, क्योंकि अगर से कोई भी कंपनी रेड फ्लैग फाउंड होता है तो उससे आप थोड़ा सा दूर ही रहे तो अच्छा होता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम चेक करते हैं इसका फाइनेंशियल ट्रेंड। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो 2018 से लेकर 2021 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो बहुत ही बढ़िया हमें यहाँ पे कंपनी की ग्रोथ दिखाई दे रही है। तो इसके चलते हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में हमारे ऊपर के साइड्स के टारगेट्स भी अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो चलिए अब हम चेक करते हैं इसका फोरकास्ट। एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो है इसकी एनालिस्ट की जो रेटिंग है यहाँ पे अनअवेलेबल है फिलहाल के लिए, तो इसको इस पॉइंट को हम यहाँ से स्किप कर देते हैं। दोस्तों ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है, ताकि आपको भी लेवल्स फाइंड करने आ सके। दोस्तों कुछ इस तरह से टेक्निकल एनालिसिस वर्क करता है। अगर आप भी मेरी तरह से लेवल्स फाइंड करके ट्रेडिंग करना चाहते हो तो हम वन मंथ का कोर्स भी कंडक्ट करते हैं। अगर आपको कोई भी कोर्स रिलेटेड कोई क्वेरीज हो तो मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, मैंने जो लिंक है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।